हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। मैं आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने इस क्लास को, जिसका नाम है Vocabulary ekdum basic se, जिसमें मैं आपको vocab पढ़ाता हूँ यूजिंग पी टेक्निक, या बोल सकते हो आप इसको पिक्चर टेक्निक। तो पिक्चर टेक्निक की हेल्प से मैं आपको vocab पढ़ाता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं उससे पहले कि हम क्या-क्या आज डिस्कस करने वाले इस क्लास में। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस क्या करेंगे, तो Antonyms और Synonyms से डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पांच होंगे vocab, ठीक है, जिसके हम लोग दो तीन तो Antonyms मिनिमम होते ही, दो तीन Synonyms होते हैं, ठीक है। तो इसमें हार्डली अगर हम बात कर ले तो टाइम हमें लग जाएगा फाइव टू एट मिनट, ठीक है, फाइव टू एट मिनट हमें इसमें लगेगा। फिर आएगा वन वर्ड का सेशन, जिसमें फाइव मिनट लगेगा। फिर इडियम एंड फ्रेज में भी फाइव मिनट, अब मान लो हार्डली फाइव मिनट ही हमें लगने वाला है। फिर आता है एक स्पेशल सेशन पेंडोरा बॉक्स, ठीक है, जिसमें मैं exam से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स बताता हूँ जो आपके exam के लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। उसके बाद लास्टली आपका है प्रैक्टिस सेशन, जिसमें हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के vocab को डिस्कस करते हैं। हार्डली दस क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, और हर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको मिलता है सिर्फ और सिर्फ दस सेकेंड, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि आज आप कितना स्कोर कर पाते हो, आप अच्छे से तैयार किए हो vocab या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं आज का सबसे पहला vocab कौन सा है, ठीक है। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है ड्रिजल। ड्रिजल मतलब होता है बूंदाबांदी, ठीक है। और बात कर ले ड्रिजल के पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो ड्रिजल क्या है, और बात कर ले ड्रिजल के पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो ये क्या है, वर्ब है, ठीक है। याद रखना कि ड्रिजल क्या है, वर्ब है। बात कर ले इसके Synonyms की, तो ड्रिजल जो होता है वो पहली जो फुहार बरसती है बारिश की, हल्की सी जो फुहार होती है उसे ही कहते हैं। जैसे आप कोई भी चीज़ स्प्रिंकल करो वाटर, पौधों पे करते हो ना स्प्रे, स्प्रिंकल स्प्रे, तो वो सब क्या कहलाता है, ड्रिजल ही कहलाता है, ठीक है। शावर बोल सकते हो, ये सब क्या है, इसके Synonyms है। तो ऐसे रिलेट करके याद रखो कि अगर आप कपल हो, आपकी गर्लफ्रेंड है, तो आप क्या चाहोगे कि हल्की सी बरसात हो, ठीक है, ड्रिजल हो, बूंदाबांदी हो, तो हम उसमें एंजॉय करें, ठीक है। बात कर ले इसके Antonyms की, ठीक है। तो मान लो कोई सिंगल बंदा होगा, उसे जलन होगी, तो वो क्या मनाएगा कि डाउनपोर हो, मतलब क्या, मूसलाधार बारिश हो। जैसे ही मूसलाधार बारिश होगा वो कपल अपने अपने घर चले जाएंगे या कहीं अंदर चले जाएंगे, या फिर क्या बोलो आपकी बादल ही फट जाए, क्लाउड ब्रस्ट हो जाए, ठीक है। तो ये सब क्या है, ड्रिजल के Antonyms। आई होप आप सभी को क्लियर हो गया होगा। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
कि नेक्स्ट वर्ड है ड्राउजी। ड्राउजी मतलब होता है निद्रालु, मतलब क्या है, आपको हमेशा नींद जैसा लगता रहेगा, ठीक है। आप हमेशा क्या महसूस करोगे, स्लीपी महसूस करोगे, ठीक है। हमेशा ऐसा लगेगा कि हम बहुत थके हुए हैं, अब तो मुझे सो जाना चाहिए, ड्राउजी। सोमनोलेंट, ठीक है, ऐसा लगेगा कि मेरे सर पे नींद हमेशा सवार रहती है, ठीक है। सोपोरिफिक, सोपोरिफिक मतलब क्या होता है कि आप हमेशा नींद में रहते हो, ठीक है। बात कर ले ड्राउजी के पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो आप लोग बताओ कमेंट में कि ड्राउजी का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, ठीक है। तो ड्राउजी क्या है, एडजेक्टिव है, ठीक है। ऐसे भी पता चल रहा है कि कैसा फील करो, कैसा ड्राउजी यार, नींद जैसा, हमेशा नींद लगी रहती है। रेफरेंस के लिए देख लो इस बच्चे को, जब बच्चा छोटा होता है, ठीक है, तो उसे बहुत नींद लगती है, हमेशा सोता रहता है। बात कर ले Antonyms की तो हो जाएगा अलर्ट और अवेक, ठीक है। अगर आप गाड़ी चला रहे हो, पीछे पेरेंट्स बैठे हो, तो आपको नींद नहीं आती, आप बहुत ही अलर्ट रहते हो, हमेशा जगह जगह रहते हो कि अरे कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए, अगर एक्सीडेंट हो गया तो पापा आज फिर डांट लगाएंगे। ओके, आई होप कि आपको ये वर्ड भी क्लियर हो गया होगा। तो नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है डलकेट। डलकेट मतलब क्या होता है, मीठा, स्वीट, जो आपको बहुत ही सुहावना लगे, आपके कान को प्लीजेंट लगे। जैसे कि आप कोई अपना फेवरेट सॉन्ग सुनते हो, फेवरेट सिंगर का, तो आपको वो चीज़ बहुत ही मेलोडियस लगता है, प्लीजेंट लगता है, डलकेट लगता है, ठीक है। इसका मतलब है मीठा लगता है। तो फटाक से बता दो कि डलकेट जो है इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या हो, ठीक। तो डलकेट का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, ये भी क्या है, एडजेक्टिव है, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे वर्ड से कैसा, तो मीठा, ठीक है। ऐसे वर्ड आपको क्या देखने को मिलेंगे, तो एडजेक्टिव ही देखने को मिलेंगे। बात कर ली इसके Antonyms की, तो क्या हो जाएगा, हार्श, ऑब्नॉक्सियस, जो चीज़ आपके कानों को चुभे, ठीक है, जो कि बहुत तीखा हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डुओ। डुओ मतलब क्या होता है, जोड़ी, ठीक है। तो जोड़ी है तो हमेशा पेयर में होगा, जैसे कपल लोग होते हैं, ठीक है, तो पेयर कपल ये सब क्या है, इसके Synonyms है। बात कर ले Antonyms की तो क्या हो जाएगा, सिंगल, जो कि अकेला है। तो डुओ का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होगा, फटाक से कमेंट करो, मैं देखता हूँ कि कौन कौन से सही कर पाते हो, ठीक है। तो डुओ क्या है, नाउन है, ठीक है, ये तो बहुत ईजी है। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है डुप्लीकेशन। डुप्लीकेशन मतलब क्या होता है, प्रतिलिपि, ठीक। तो किसी चीज को आप जब कॉमिक करते हो, ठीक है, कॉपी करते हो, उसका रेप्लिका बनाते हो, ठीक है, एक जैसे ही आप उसके नमूने बनाते हो, इमिटेशन करते हो, उसका नकल बनाते हो, उसी को बोलते हैं प्रतिलिपि।
ठीक है, जैसे देख पा रहे हो ये एक बॉल था, इसका नकल बना के आपने तीन बॉल बना लिए, कोई और बंदा आया उसने ये सेम बॉल देखा तो उससे सिक्स बॉल बना लिए, फिर ऐसे ही करते हुए उसका क्या किया, डुप्लीकेशन किया, उसकी प्रतिलिपि छाया प्रति बनाई गई, कॉपी की गई। ठीक है, बात कर लें Antonyms की, तो Antonyms क्या हो जाएगा, ओरिजिनल, जो क्या था, वास्तविक था। ठीक, आप लोग बताओ कि डुप्लीकेशन का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, तो पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है इसका, ये भी क्या है, नाउन है। ठीक है, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, तो आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट हमारा है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन। ठीक है, और लास्ट क्लास में मैंने आपसे यही वन वर्ड होमवर्क में पूछा था। ठीक है, आप सभी लोगों ने सही से आंसर किया था। मैंने पूछा था a system of government in which all the people of country can vote to elect their representative. ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, डेमोक्रेसी, जनतंत्र। ठीक है, ऐसा गवर्नमेंट जहाँ पे हर व्यक्ति को क्या होता है, राइट होता है कि वो वोट करके अपना रिप्रेजेंटेटिव सेलेक्ट कर सकते हैं, इलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, उसी को बोलते हैं जनतंत्र। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डेमोग्राफी। डेमोग्राफी क्या होता है, जब आप स्टडी करते हो किस चीज का, तो पॉपुलेशन का। ठीक है, पॉपुलेशन को क्या बोलते हैं, जनसंख्या। तो जनसंख्या का जो स्टडी करता उसको बोलते हैं जनसांख्यिकी। ठीक है, सांख्यिकी मतलब होता है कैलकुलेशन करना या स्टडी करना। ठीक है, तो जनसंख्या के ऊपर जो स्टडी करता उसी को बोलते हैं डेमोग्राफी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डीनेचर। डीनेचर मतलब होता है विकृत करना। ठीक है, आपने पढ़ा होगा डिफॉर्म, तो फॉर्म को क्या कहते हैं, अलग थलग करके उसमें विकृति पैदा करते हैं। ठीक है, तो डीनेचर मतलब ही क्या है, विकृत करना। तो विकृत कैसे करोगे, जब आप उसके नेचुरल क्वालिटी को अल्टर करोगे। ठीक है, जो उसका पहले से नेचुरल क्वालिटी था उसको अल्टर कर सकते हो, या तो उसमें कुछ मिक्स कर दो, ठीक है, या कोई रिएक्शन करवा दो जो इरिवर्सिबल हो, तो क्या हो जाएगा, विकृत हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप देख लो इस पिक्चर को कि आपने देखा होगा कि एक का जो योल्क होता है वो येलो होता है, उसकी जो लिक्विड होती है वो ट्रांसपेरेंट होती है, लेकिन जब आप इसको स्टीर कर दोगे, बहुत ज़्यादा मिला दोगे, तो ये वाइट कलर का हो जाएगा। ठीक है, तो आप इसको क्या कर दिए हो, विकृत कर दिए हो, वापस से ये फिर वैसा नहीं बनेगा कि योल्क अलग हो जाए और वाइट लिक्विड आपको अलग मिल जाए। इसी को बोलते हैं डीनेचर। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है डेनिग्रेट। डेनिग्रेट मतलब क्या होता है? बदनाम करना। तो किसी को आप बदनाम कैसे करते हो? तो बिना बात के उसको क्रिटिसाइज कर देते हो, उसके बारे में अफवाह फैला देते हो, ठीक है। तो क्रिटिसाइज अनफेयरली, ठीक है, उसी को बोलते हैं बदनाम। डेनिग्रेट मतलब क्रिटिसाइज अनफेयरली। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डेपिक्ट। डेपिक्ट मतलब क्या होता है? शब्दों में वर्णन करना, पोर्ट्रे इन वर्ड्स। मान लो कि आप कहीं गए, आपने कुछ ऐसा देखा, ठीक है, तो उस चीज को आप अगले इंसान को कैसे बताओगे? तो उसको आप वर्ड में ही बताओगे, शब्दों में ही वर्णन करोगे। ऐसा तो नहीं है कि आपके दिमाग में जो आपने देखा आंख से पिक्चर, वो पिक्चर निकालोगे आंख से और उसके आंख में डाल दोगे। नहीं, आप उसको क्या करोगे, शब्दों में ऐसे वर्णन करोगे ताकि उसको भी फील हो कि हाँ आपने जो चीज़ देखा वो भी उस चीज़ को समझ पाए। तो समझाने के लिए हम क्या करेंगे, डिपिक्ट करेंगे उसको, शब्दों में वर्णन करेंगे, पोर्ट्रे इन वर्ड्स। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा इडियम एंड फ्रेजेज का सेशन है, जिसमें देख लेते हैं कि आज का पहला इडियम हमारा कौन सा है। तो आज का जो पहला इडियम है वो है कैरी वेट, ठीक है। कैरी वाला अभी भी चल रहा है, जैसे लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कैरी कैन, ठीक है, कैरी अ डे, तो वैसे ही अभी कैरी का भी चल रहा है, एक और पढ़ लेते हैं। तो क्या है कैरी वेट, मतलब महत्वपूर्ण होना, बी इंपॉर्टेंट। अगर आप कोई वेट को ढो रहे हो, मतलब क्या है कि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे कि अगर आप अपनी गर्लफ्रेंड को उठा रहे हो, लिफ्ट कर रहे हो, ठीक है, उसका वेट ज़्यादा होगा लेकिन वो आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है, तो आप उसको कैरी कर रहे हो, ठीक है। याद रखना कैरी वेट मतलब कैरी योर गर्लफ्रेंड मतलब क्या है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तभी तो आप उसको उठा रहे हो। वही मम्मी आपको बोल दे कि चलो गैस सिलेंडर उठा लो, फिर आपकी आफत आ जाती है, क्योंकि वो आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, लेकिन आपकी गर्लफ्रेंड वहाँ पे इंपॉर्टेंट होती है कि आपका इमेज उसके सामने खराब ना हो। तो कैरी वेट मतलब क्या है, बी इंपॉर्टेंट। आई होप आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट ईडियम की तरफ। नेक्स्ट ईडियम है कार्व आउट अ नीस, ठीक है। नीस होता है जब आप किसी पार्टिकुलरली कैटेगरी होता है, जैसे किसी को ड्राइंग पसंद है, किसी को सिंगिंग पसंद है, तो आप उस चीज़ को जब अपना हॉबी बनाते हो उसी को बोलते हैं नीस, ठीक है। उस चीज़ में आप आगे जाते हो, ठीक। तो कार्व आउट ए नीस मतलब क्या है, अपने लिए एक विशिष्ट स्थान बनाना, developed a specific position for himself, ठीक है। जब आप अपने लिए एक विशिष्ट स्थान बना लेते हो, अपना एक पोजीशन बना लेते हो कि हाँ अब मुझे इस चीज़ में ये काम करना है, उसी को बोलते हैं कार्व आउट अ नीस, ठीक है। अगर आप आर्ट एंड क्राफ्ट जानते हो तो आप चाहते हो कि मैं आर्ट एंड क्राफ्ट का एक क्लास खोलूं, ठीक है, बच्चों को सिखाऊं, तो आपने क्या किया, अपना एक नीस बना लिया, कार्व आउट कर लिया एक नीस, तो आप उस एक स्पेसिफिक पोजीशन में अपने आप को ढाल लिए हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है कैश स्ट्रैप, मतलब क्या होता है, पैसे की तंगी, इम्पॉवरिश्ड, जब आपके पास पैसा ना हो, जब आपके पैसों की तंगी हो, उसी को बोलते हैं कैश स्ट्रैप। जब आप बैचलर लाइफ जीते हो, जब आप तैयारी करते रहते हो, तो मंथ एंड में हो जाता है कि आपके पास पैसे नहीं होते, तो आप यूज कर सकते हो I am cash strap, मतलब मेरे पास अभी पैसों की तंगी है, ठीक है, मेरे पास पैसे नहीं है। तो आप ऐसे डेली लाइफ में इन सारे इडियम को यूज करके इसको आसानी से याद कर सकते हो। चलिए आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट इडियम है कास्ट अ स्लर अपॉन, मतलब बदनामी कराना, डैमेज, ठीक है। कास्ट अ स्लर अपॉन ऐसे समझ लो कि बहुत सारे आपने इन्फ्लुएंसर को देखा होगा, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को, वो फेमस होने के लिए क्या करते हैं, खुद की बदनामी करवा लेते हैं, ठीक है, बदनाम होते हैं, लोग ज़्यादा जानते हैं, तो ऐसे भी आप फेमस हो सकते हो। अच्छा काम करके फेमस हो या बदनाम हो गए, ठीक है, फेमस तो आप हो ही जाओगे। तो कास्ट अ स्लर अपॉन मतलब क्या होता है, बदनामी कराना, ठीक है। जब आप अपनी बदनामी कराते हो मतलब क्या है, कास्ट अ स्लर अपॉन। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट ईडियम है कास्टिंग पर्ल्स बिफोर स्वाइन, ठीक है, इसका हिंदी मीनिंग अलग है कि भैंस के आगे बीन बजाना, ठीक है। ऐसे भी कह सकते हो कि अगर सुअर के आगे आपने मोतियां डाल दी तो क्या करेगा सुअर, उसको समझ ही नहीं आएगा कि भाई क्या कर दिया। मतलब क्या है कि offering good things to undeserving people, ठीक है, अच्छी चीज आप दे रहे हो उस पीपल को जो कि अनडिजर्विंग है। होता है बहुत बार हम लोग रिलेशनशिप में भी चले जाते हैं, ऐसे के पीछे भागते हैं जिसको आपकी कदर ही ना हो, ठीक है, तो आप बोल सकते हो कास्टिंग पर्ल्स बिफोर स्वाइन, भैंस के आगे बीन बजाना। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा पेंडोरा बॉक्स का सेशन है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं हिंदी में भानुमति का पिटारा, ठीक है। कुछ ऐसा पिटारा होता है जब की ले जाते हैं इसमें इंसर्ट करते हैं, ठीक है, जब इसमें इंसर्ट करोगे तो कुछ ओपन होगा ऐसे, ठीक, ये बॉक्स है ओपन होगा। तो जब बॉक्स ओपन होता है तो उसमें से क्या निकलता है, अगर आप न्यू हो गए तो आपको नहीं पता होगा, ठीक है, लेकिन अगर आप रेगुलर क्लास हमारी करते हो तो आपको पता होगा कि जब ये बॉक्स ओपन होता है तो उसमें से कुछ बीमारी नहीं निकलती है, उसमें से बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ निकलती है। क्या निकलती है? तो हंड्रेड गोल्डन रूल्स, किस चीज़ के? तो english grammar के, जिसका यूज कहाँ आता है? तो एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के जो भी क्वेश्चन होते हैं उनको क्या करने में, सॉल्व करने में, ठीक है। और आपके english के exam में या तो क्वेश्चन vocab से आते हैं या फिर आपको एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन ही देखने को मिलते हैं। तो आपके लिए ये सारे रूल्स बहुत ही बेनिफिशियल होने वाले हैं, ठीक है। तो आज का रूल क्या कह रहा है, अभी हम यूजेज ऑफ एडवर्ब्स कर रहे हैं, noun, pronoun, verb, adjective already discuss कर रखे हैं, ठीक है। तो आज का रूल क्या रहा है कि मच का जो यूज होता है वो कहाँ होता है, या तो आप पास्ट पार्टिसिपल के पहले करो या फिर एडजेक्टिव और एडवर्ब के साथ कर सकते हो, लेकिन किसमें, तो कंपेरेटिव डिग्री में, ठीक है। यूज कहाँ होगा, तो प्रेजेंट पार्टिसिपल में होगा, और जब एडजेक्टिव और एडवर्ब किस डिग्री में हो तो पॉजिटिव डिग्री में। जहाँ पे भी आपको एडजेक्टिव या एडवर्ब पॉजिटिव डिग्री में मिलता है तो वहाँ पे आप वेरी का यूज करना, और वो क्या होने चाहिए, प्रेजेंट पार्टिसिपल, ठीक है। तो प्रेजेंट पार्टिसिपल में वेरी का और पास्ट पार्टिसिपल होगा तो मच का यूज करेंगे, ठीक है। आइए एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल क्या है, the news is much surprising. Past की बात नहीं कर रहा है, ये किसकी बात कर रहा है, प्रेजेंट की बात कर रहा है कि अभी आपको बता रहा है कि न्यूज जो है वो अभी आपके सामने कह रहा है कि अरे यार न्यूज कितना सरप्राइजिंग है, ठीक है। तो अभी की बात कर रहा है, पास्ट की नहीं कर रहा है, प्रेजेंट की कर रहा है, प्रेजेंट पार्टिसिपल की। तो यहाँ पे क्या यूज होगा, तो वेरी का यूज होगा, मच का यूज नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, I was very surprise at hearing the news, ठीक है। यहाँ पे पास्ट की बात कर रहा है क्योंकि वाज लगा है, ठीक है, और यहाँ पे वेरी लगा दिया तो गलत होगा। पास्ट की बात करेगा तो मच का यूज होगा, प्रेजेंट की बात करेगा तो वेरी का यूज होगा, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आंसर का सेशन है। तो आज हम बात करने वाले हैं ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई के शिफ्ट थर्ड की, ठीक है। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि आपको Synonyms बताना है किसका, तो जार्गन का, ठीक है। और इसके लिए आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ दस सेकेंड। चार एग्जाम्पल है, क्या क्या है, वर्बोसनेस, एलोक्वेंस, फॉर्मेलिटी, स्लैंग, ठीक है। Synonyms बताना है जार्गन का। आपका टाइम स्टार्ट होता है, आप फटाक से आंसर करना, बहुत ही ईजी, ये पहले भी मैंने आपको करवा रखा है, ठीक है, अगर आपको याद हो तो। तो इसी के साथ टाइम ऑफ हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो जार्गन का जो करेक्ट Synonyms होगा वो क्या होगा, स्लैंग। मतलब क्या है, निरर्थक बकवास करना, ऐसा बात या ऐसी बकवास करना जिसका कोई अर्थ ही नहीं, ठीक है। तो उसको स्लैंग बोल लो या आप बोल सकते हो मटर भी बोल सकते हो, मटर भी क्या है, इसके Synonyms ही हैं। बात कर ले वर्बोसनेस की, मतलब क्या है, वाचालता, जो बकबक बकबक हमेशा करता है, बहुत बोलता हो, ठीक है। मैंने आपको पहले भी करवा रखा है, इसके Synonyms क्या हो सकते हैं, माउथी, ठीक है, हमेशा पक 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 करे, डिफ्यूजिव बोल सकते हो। इलोक्वेंस मतलब क्या होता है, वाग्मिता, ठीक है, हिंदी में वाग्मिता बोलते हैं, और english मीनिंग ऐसा समझ लो कि ऐसा व्यक्ति कोई भी लैंग्वेज बहुत ही फ्लुएंसी के साथ और बहुत ही एक्सप्रेसिव वे में बोल दे, उसी को ही बोलते हैं इलोक्वेंस, ठीक है।
फॉर्मेलिटी मतलब क्या होता है? औपचारिकता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको बताना है अप्रोप्रिएट मीनिंग, मतलब सिनोनिम्स ही बताना है किसका, डिफिडेंट का। आप यूज का हेल्प ले सकते हो इस सेंटेंस का, ठीक है, इस सेंटेंस से आप हेल्प ले सकते हो और आपके पास मिलेगा सिर्फ दस सेकेंड। चार सेंटेंस है, ठीक है, फटाक से बताना कि कौन सा सही मीनिंग दे रहा है, ठीक है। बहुत ईजी है, अगर आप पूरा सेंटेंस ऊपर का पढ़ो तो आपको आंसर ऐसे ही पता चल जाएगा कि during the wedding ceremony the bride seemed even quieter and more diffident than usual, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो डिफिडेंट का मतलब क्या होता है? शर्मीला, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Shy due to lack of confidence. चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आपको सिनोनिम्स बताना है किसका, फियर्स का, ठीक है। फियर्स का आपको सिनोनिम्स बताना है। चार ऑप्शन है, फ्रॉड, जेंटल, फेनेटिक, एग्रेसिव। आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। मैंने आपको ये पहले भी करवा रखा, बहुत ही ईजी है, दस सेकंड तो काफ़ी था, दो से तीन सेकंड में आप आंसर कर पाओगे। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो फियर्स मतलब क्या होता है? एग्रेसिव, मतलब आप बोल सकते हो उग्र, ठीक है, उग्र बोल लो, हॉरिबल बोल लो, कोई भी चीज़ हॉरिबल होगा, उग्र होगा, हॉरिड होगा, वायलेंट होगा, एग्रेसिव होगा। बात कर ले फ्रॉड, फ्रॉड मतलब क्या होता है? धोखा, ठीक है, चीट बोल लो, ठीक है, या फिर आप बोलो स्पूफ, गैग बोल लो, ये सब क्या है, इसके ही सिनोनिम्स है। जेंटल मतलब क्या होता है? नम्र, ठीक है, जेंटल है, हम्बल होगा, मॉडेस्ट होगा, डिसेंट होगा, ये सब बहुत सारे वर्ड्स मैंने आपको करवा रखे हैं। कमेंट्स में फटाफट बताओ कि कौन कौन सा इसके सिनोनिम्स हो गए। फैनेटिक मतलब क्या होता है? फैनेटिक मतलब होता है कट्टर, ठीक है, जो कट्टर होगा वो क्या होगा? डॉगमेटिक होगा, बाइगॉटेड होगा, फ्रेंटिक होगा, ये मैंने आपको करवा रखा हूँ, ठीक है। डॉगमेटिक, आपने अगर प्रीवियस क्लासेस सारी की होगी तो आपको पता होगा ये सारे वर्ड, ठीक है, डॉगमेटिक, बाइगॉटेड, ये सब मैं करवा रखा हूँ क्योंकि ये बहुत बार रिपीट हुआ है। देख पा रहे हो कि ये सारे क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होते हैं, इसलिए मैं आपको प्रीवियस ईयर करवाता हूँ कि बहुत सारे वर्ड्स आपको ऐसे ही याद हो जाएंगे जो कि रिपीटेटिव, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है, ठीक है, ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। कैपेबल ऑफ और adapted for turning easily from one to another of various task, fields of endeavour etc and is able to do many things, ठीक है, बहुत सारे काम एक साथ कर सकता है। चार ऑप्शन है, फटाक से बताना क्या होगा। टैलेंटेड, फ्लेक्सिबल, वर्सटाइल, टर्नकोट। बहुत ही ईजी है, ये भी आपके दो से तीन सेकेंड में आंसर करने लायक क्वेश्चन है। ये भी ssc बहुत बार रिपीट कर रखा है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो उसको क्या बोलते हैं, वर्सटाइल बोलते हैं, ठीक है। आपने सुना होगा वर्सटाइल एक्टर है, कोई भी रोल दे दो, कुछ भी दे दो, ये कर लेता है, ठीक है। तो कोई भी काम आप बड़ी आसानी से कर पा रहे हो, कोई भी टास्क कर रहे हो, ठीक है, किसी भी फील्ड में, तो आप क्या हो, वर्सटाइल हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आपको Antonyms बताना है किसका, तो राउडी। आपने ये वर्ड सुना होगा, राउडी है, ठीक है। चार ऑप्शन है, डिसऑर्डरली, कंप्लायंट, नॉइजी, चैटरी। फटाक से आंसर करना, दस सेकेंड है, बड़ी आसानी से आप एलिमिनेट भी कर पाओगे। और ये तो आपको पता ही होगा, बहुत बार सुना होगा आपने कि बहुत राउडी बन रहा है तू, ऐसे करके, तो आपको याद होगा चाहिए। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो राउडी कौन होता है, जो दंगई होता है, ठीक है, दंगा फसाद करता रहे, ठीक है। तो इसका करेक्ट Antonyms क्या हो जाएगा, कंप्लायंट, जो आज्ञाकारी हो, जो आपकी बात को माने, ठीक है। राउडी दंगई होता है जो राइट वगैरह फैलाए, ठीक है। तो आप इसको राइटर्स बोल सकते हो, अनरूली बोल सकते हो, ठीक है। अनरूली भी इसके Synonyms है। पहले डिसऑर्डरली की, तो ये मैंने आपको दो क्लास पहले बताया था या फिर लास्ट क्लास में बताया था। डिसेबल मतलब क्या होता है, मेसी होता है, ठीक है। एक और वर्ड होता है हेल्टर स्केल्टर, ये सब मैं पहले भी करवा रखा हूँ। बात कर ले कंप्लायंट मतलब क्या होता है, आज्ञाकारी, जो आपके बात को माने, ठीक है। क्या होगा, ओबीडियंट होगा, मीक होगा, ये सब मैं आपको पहले भी करवा रखा हूँ, ओबीडियंट, ठीक है। और क्या बोल सकते हो आप, ड्यूटीफुल, ओबीडियंट बोलो या ड्यूटीफुल बोलो, ये मैं पहले भी करवा। नेक्स्ट है नॉइजी। नॉइजी मतलब क्या होगा, कोलाहल में, ठीक है। अगर कोलाहल में होगा तो क्या होगा, बहुत ही तीव्र साउंड होगा, ठीक है। उसको आप बोल सकते हो श्रिल, ठीक है। श्रिल क्या होता है, तीखी आवाज जो होती है उसी को श्रिल बोलते हैं, ठीक है। या फिर बोल लो आप क्लेमेंट, ये सब क्या है, इसके Synonyms है। चैटरिंग मतलब होता है बक बक करना, ठीक है, बिना बात के बक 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 करते हैं। ब्लैथर, बैबल, ये सब इसके क्या हो जाएंगे, Synonyms हो जाएंगे। ब्लैथर, बैबल, ठीक है, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आ रहा है कि आपको क्या बताना है, अप्रोप्रिएट इडियम या फ्रेज बताना है इस वर्ड के लिए। वर्ड क्या है, कंप्लीटली ऑब्सोलीट। ठीक है, तो ये किस इडियम का मीनिंग है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन है, hanging by a thread, moving like a worm, dead even, as dead as doornail. फटाक से आंसर करना, आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। ठीक है, your career is now completely obsolete. ठीक है, तो इसके लिए कौन सा इडियम यूज होगा? तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा। ठीक है, तो कंप्लीटली ऑब्सोलीट है मतलब क्या है कि मरा हुआ है, कैसा, तो एज डेड एज डोरनेल। ठीक है, डोरनेल देखा होगा कि एक जगह पड़ा रहता है, कोई हलचल नहीं होती उसमें। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Antonyms बताना है किसका, प्रोबेबली का। ठीक है, चार ऑप्शन है, परहैप्स, अपेरेंटली, डेफिनेटली, पॉसिबली। ठीक है, फटाक से आंसर करना, आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। ये भी बहुत ईजी है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर अभी तक कर दिया होगा टाइम लिमिट के अंदर। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। ठीक है, आई होप आपने सही आंसर किया होगा। तो चलिए देखते हैं कि सही आंसर क्या है, प्रोबेबली का एंटोनिम क्या है। ठीक है, इसमें आपने बड़ी आसानी से एलिमिनेट भी कर लिया होगा क्योंकि इसमें सिनोनिम्स भी आपको दिखा होगा इसका। तो प्रोबेबली का जो Antonyms होगा वो क्या होगा, डेफिनेटली। प्रोबेबली मतलब क्या होता है, शायद। ठीक है, तो परहैप्स भी क्या है, इसके सीनो है, और पॉसिबली भी क्या है, इसी के सिनोनिम्स है। ठीक है, परहैप्स है, आप इसको बोल सकते हो मे बी। ठीक है, जब आप श्योर नहीं होते हो तो आप बोलते हो ना मे बी, हो सकता है, मे बी, पॉसिबली हो सकता है, परहैप्स, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। बात कर ले अपेरेंटली की, तो अपेरेंट मतलब क्या होता है, स्पष्ट रूप से, जो क्लियरली आपको दिख जाए, अपेरेंटली को आप क्लियरली बोल सकते हो। डेफिनेटली जो चीज निश्चित रूप से हो, ठीक है, डेफिनेट है, सर्टेनली, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। ये सब इजी वर्ड है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आपको क्या बताना है, Antonyms बताना किसका, डेफिनेट का। ये भी बहुत ईजी है, सबसे इजी वर्ड आज का। चलिए चार ऑप्शन है, हेजी, सबटल, वेग, मोनोटोनस। फटाक से आंसर करना कि क्या होगा डेफिनेट का Antonyms.
आज का इजी पीजी। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सबने सही से आंसर कर दिया होगा। तो डेफिनेट है, कोई भी चीज़ श्योर है, अभी बताया कि सर्टेन, डेफिनेटली, ठीक है। तो इसका करेक्ट एंटोनिम क्या हो जाएगा? वेग। वेग मतलब क्या होता है? अस्पष्ट, ठीक है, जो चीज़ क्लियर ना हो, अनक्लियर हो, ऑब्सक्योर हो, ठीक है, ऑब्सक्योर, अनक्लियर, ये सब मैंने आपको पहले भी बताया है। ब्लरी हो, ठीक है, धुंधला धुंधला होगा। डेफिनेट जो चीज़ क्या हो, सर्टेन हो, फिक्स हो, ठीक है, सर्टेन हो, फिक्स्ड हो, श्योर हो, ठीक है, जिसके बारे में आप श्योर होते हो। बात कर ले हेजी की, तो हेजी मतलब क्या होता है? धुंधला होता है, ठीक है, ब्लरी, हेजी, मिस्टी, ठीक है। सबटल मतलब क्या होता है? सबटल मतलब होता है जटिल, ठीक है। तो जो चीज़ जटिल होगा वो क्या होगा? कॉम्प्लेक्स होगा। और कोई चीज़ कॉम्प्लेक्स है तो वो क्या होगा? डिफिकल्ट होगा, ठीक है। तो डिफिकल्ट भी क्या है, इसके सिनोनिम्स ही है। मोनोटोनस मतलब क्या होता है? नीरस, ठीक है। तो एक ही काम कर करके आप जब थक जाते हो, नीरस हो जाते हो, उसी को बोलते हैं मोनोटोनस। मैंने आपको एक बहुत ही अच्छा इसका सिनोनिम्स भी बताया था और याद करने का टेक्निक भी बताया था कि हम ड्रम, हम ड्रम बनाते बजाते क्या हो गए हैं, बहुत ही नीरस हो गए, ठीक है। तो आपको याद होगा मैंने आपको बताया था हम ड्रम, ठीक है, क्या था कि हम ड्रम बजाते बजाते बोर हो गए, मतलब मोनोटोनस हो गया, एक ही काम करना है, कब से ड्रम बजाए जा रहे हैं बजाए जा रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या बताना है, ईडियम, ठीक है। इस वर्ड के लिए आपको ईडियम बनाना है कि I am more powerful than what they expected, ठीक है। इसके लिए करेक्ट ईडियम कौन सा है, क्या क्या है, casting pearls before swine, damsel in distress, they caught a tartar, cutting a cloth. तो बड़ी आसानी से एक तो एलिमिनेट कर ही लिया होगा आप लोगों ने, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम ऑफ हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया हो। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, दे कॉट अ टार्टर, ठीक है। जब आप टार्टर को पकड़ते हो मतलब क्या है, आप बहुत पावरफुल अपने आप को मानते हो। What they expected, I am more powerful than what they expected, उसको क्या बोलेंगे, दे कॉट अ टार्टर, ठीक है। तो ईडियम क्या हो जाएगा, दे कॉट अ टार्टर। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है, ठीक है। A short sleep during day, ठीक है, या आप इसको बोल सकते हो ब्रीफ स्लीप, उसको क्या बोलते हैं। और आपके हिंट के लिए मैंने ये पिक्चर भी लगा रखा है, ठीक है, ठीक है। तो आप लोग आंसर करना और कमेंट में ये जरूर बताना कि आपका स्कोर कितना है, नाइन आउट ऑफ आपने कितना स्कोर किया है।
ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में क्लास को शेयर करना ना भूलें जिन्हें vocab पढ़ना एकदम मज़ेदार तरीके से। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।